Hello everyone, welcome to Magnet Brains. Myself Prateek Karn स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel magnet brains पर, जहां पर आपको मिलता है क्वालिटी कंटेंट, क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल बाकायदा फ्री ऑफ कॉस्ट। केजी से लेकर के क्लास ट्वेल्व तक का पूरा एजुकेशन सब मिल जाएगा आपको डिटेल्ड वीडियो फॉर्मेट में। और अगर आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं तो आप जानते हैं क्या करना है आपको। Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल भी है, जा करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और याद से, एकदम याद से नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। इससे होता क्या है ना कि जैसे हिंदी मीडियम के चैनल पर कोई वीडियो अपलोड होगा, चाहे वो रिकॉर्डिंग हो, चाहे कोई लाइव क्लास हो, चाहे कोई लाइव अपडेट हो, तो उसकी जानकारियां, उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएंगे। आप किसी भी कंडीशन में कुछ भी मिस आउट नहीं करेंगे। बस एक बात का आप खास ख्याल रखें कि हिंदी मीडियम के चैनल पर क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्थ तक का पूरा कंटेंट अवेलेबल है। कौन-कौन से स्टेट बोर्ड्स हैं सर? एमपी बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड है और दिल्ली बोर्ड है। और अगर आपको E-Notes या ई बुक्स चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी आपको, जाकर के आप चेकआउट करें, वहां से आप E-Notes और ई बुक्स भी बाकायदा अवेल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलें अब जरा कहानी को शुरुआत देते हैं। Class 11 physics chapter 7 gravitation के अंदर हम आ चुके हैं earth satellites के ऊपर, ठीक है। तो यहां पर हम बात करने वाले हैं तरह तरह के satellites के ऑर्बिटल वेलोसिटी के बारे में, टाइम पीरियड के बारे में, वेलोसिटी किन किन चीजों पे डिपेंड करेगी, इन सब चीजों के बारे में हम डिटेल में यहां पे डिस्कस करने वाले हैं। तो बिना समय लगाए लेकर के चलते हैं आपको इसके एंट्री स्लाइड के ऊपर, ठीक है। तो यहां पे आपसे डिस्कस किया गया है principle of launching a satellite, ठीक है। इसका एक बहुत ही रफ वर्जन तुमको मैं जरा बताता हूं। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल यहां पे क्या देके रखा हुआ है, देखो ये अर्थ है, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ कि यहाँ पे ना एक टावर यहाँ पे बिल्डअप करा गया, ठीक है। ये आपको मैं बता देता हूँ एक बार, ये एक टावर बिल्डअप करा गया, ठीक है। अर्थ के ऊपर एक टावर अपन ने बिल्डअप कर दिया। कोई दिक्कत वाली बात है क्या? नहीं सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अब उस टावर पे ना, वहां उस, उस टावर के टॉप से ना एक सैटेलाइट की लॉन्चिंग प्लान की जा रही है, ठीक है। इस टावर के टॉप से ये है अपने पास एक सैटेलाइट, ठीक है। इस सैटेलाइट की लॉन्चिंग प्लान की जा रही है, ठीक है। अब जैसे मान लो फॉर एग्जांपल, अभी तुम इतना सोफिस्टिकेटेड सा सिस्टम लेके मत चलो, तो मान लो एक टावर है और किसी बॉडी को अपन बस वहां से फेंक रहे हैं, ठीक है। Don't take satellite in your mind for now, ठीक है, वो फिर बहुत वैसा मसला हो जाएगा। तो अभी बस ऐसा मानो एक बॉडी है, इमेजिनेशन के लिए बता रहा हूँ, इमेजिनेशन के लिए, ठीक है। एक बॉडी है और उस बॉडी को तुमने फेंका है ना। अब जरा ध्यान देना सर, ये ए वन वाला पॉइंट, ए टू वाला पॉइंट और ए थ्री वाला पॉइंट क्या है, जरा गौर करना। ए वन क्या है सर, ए टू क्या है सर, ए थ्री क्या है सर। देखो क्या होता है ना, टावर था, काफी अच्छी हाइट पे था, वहां से आपने किसी बॉडी को थ्रो करा, तो मतलब obviously you are providing some sort of initial velocity to the body, आप कुछ ना कुछ इनिशियल वेलोसिटी प्रोवाइड कर रहे हैं बॉडी पे, ठीक है। अगर आपने कम वेलोसिटी प्रोवाइड करी तो ये जो सैटेलाइट जो बॉडी है ना वो गिर जाएगी ए वन वाले पॉइंट पे। बोलो हाँ कि ना, ठीक है, सही बात है। अगर आपने सैटेलाइट को, सैटेलाइट मतलब या किसी बॉडी को अगर आपने थ्रो करा तो अगर एक डिसेंट वेलोसिटी दी तो भाई ये जब बॉडी नीचे की तरफ आ रही है तो आप जरा समझें कि gravitation नाम का चीज तो कुछ होता है ना भाई। दो बॉडीज जिनके पास एक डिसेंट अमाउंट ऑफ मास है तो उन मासेस के बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता है, ठीक है। जैसे चार्जेस के बीच में अगर फोर्स काम करेगा तो उसे कहा जाता है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ठीक है। अगर मैग्नेट्स के बीच में फोर्स काम करेगा, करेगा उसे बोलेंगे अपन मैग्नेटिक फोर्स। तो यहां पे क्या होता है ना कि अगर मासेस के बीच में कोई फोर्स अगर काम कर गया तो उसको सिर्फ एक नाम देकर रखा हुआ है gravitation, ठीक है। यहीं पे इस बात को एक बार जरा वापस वापस से रिफ्रेश कर लेते हैं कि व्हाट इज बेसिकली gravitation. जमाने भर में किसी भी दो बॉडीज के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता है उसे कहा जाता है gravitation, ठीक है। लेकिन अगर एक बॉडी अर्थ है और दूसरी बॉडी कुछ भी हो सकती है, ठीक है, तो अर्थ और दूसरी किसी बॉडी के बीच में, अर्थ और दूसरी किसी बॉडी के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करता है उसे फिर स्पेसिफिकली ग्रेविटी कहा जाता है, ठीक है। तो याद रखें gravity is a sort of gravitation only, gravity gravity is a sort of gravitation only. Gravitation में क्या होता है, जमाने भर में किसी भी दो बॉडीज के बीच में, जमाने भर में किसी भी दो बॉडीज के बीच में जो फोर्स काम करेगा उसे gravitation कहते हैं। सिर्फ ये मत सोचो कि सर मार्कर और ढक्कन के बीच में फोर्स काम करेगा gravitation, वो तो है ही, लेकिन आप इसको बड़े स्केल पे भी सोच सकते हो कि भाई जैसे मान लो अर्थ और सन के बीच में एक फोर्स काम कर रहा है, ठीक है, तो वो तो ग्रेविटी हो गया। अब जैसे मान ले कि सन है, ठीक है, और कोई दूसरा प्लैनेट एक्स है, वहां पे कोई फोर्स काम कर रहा है, वो gravitation है, बिल्कुल gravitation है। तो जमाने भर में किसी भी दो बॉडीज के बीच का force of attraction is basically gravitation. लेकिन अगर उसमें से एक बॉडी अर्थ हो गई है, अब दूसरी बॉडी कुछ भी हो सकती है, ठीक है। तो यहां पर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करेगा ना, इसको आप स्पेसिफिकली स्पेसिफिकली ग्रेविटी कहेंगे। क्या कहेंगे इसको अपन? ग्रेविटी, ठीक है। तो अब क्या हुआ, जैसे मैंने बॉडी को थ्रो करा तो मेरी डिसेंट सी वेलोसिटी थी, तो बॉडी जो है ना वो टपक करके ए वन वाले पॉइंट पे टपक गई। मैंने बोला कि आप बॉडी को तो और दूर फेंकना है, तो अपन ने इसको वेलोसिटी और ज्यादा दे दी, ठीक है। जब आप इसको और ज्यादा वेलोसिटी दोगे तो ये पॉइंट ए टू पे गिर जाएगा। अब तुम देख रहे हो पहले पास में गिरा था, अब हल्का हल्का दूर जा रहा है, ठीक है। मैंने बोला कि भाई और तेज फेंको, और तेज फेंको, तुमने और तेज फेंका और ऐसा हुआ कि अब जो बॉडी है ना वो काफी दूर गिरी है, ए थ्री वाले पॉइंट पे गिरी है, ठीक है। अब इस चीज को आपको इमेजिन करना पड़ेगा एट अ वेरी लार्ज स्केल, क्योंकि ये अर्थ की बात हो रही है, ठीक है। तुम अपने हाथों से किसी बॉडी को फेंक करके अर्थ के कोने पर नहीं टपका पाओगे, समझ रहे हो मेरी बात। तो यहां पे क्या हो रहा है, और तेज और तेज और तेज फेंका ना, तो फिर भाई साहब यहाँ पे ए थ्री वाले पॉइंट पर आकर के बॉडी जो है वो गिर गई, ठीक है। मैंने बोला भाई सुनो और जान लगाओ और तेज फेंको, ठीक है। तो अब तुमने इसको और तेज फेंका तो ये जो बॉडी है ना ये आ गई है ऐसे मोशन में जिसमें ये हमेशा ट्राई कर रही है अर्थ के सरफेस पे गिरने का, लेकिन यहाँ पे ये सर्कुलर मोशन चक्कर काटना शुरू कर दी और ये चक्कर काटते रहेगी बिकॉज यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स काम करना बंद तो नहीं करेगा, तो यहाँ पे ये बॉडी जो है ना वो चक्कर काटना शुरू कर देगी। तो अब इस केस में क्या हो रहा है कि आपने बॉडी को इतना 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 तेज फेंका है कि body is always under the Body is always under that, it is always acting as if it wants to drop on the surface of earth, ठीक है। तो यहाँ पे ये बॉडी जो है ना वो सर्कुलर मोशन में आ जाएगी। तो यहाँ पे दो फोर्सेस काम करेंगे, ठीक है। यहाँ पे कुल मिलाकर के आप दो फोर्सेस काम करना शुरू कर देंगे। तो पहला जो फोर्स होगा ना sir, this is going to be the gravitational force. पहला जो फोर्स काम करेगा sir, this is going to be the gravitation या फिर ग्रेविटेशन फोर्स, ठीक है, ग्रेविटेशनल फोर्स। और दूसरा फोर्स कौन सा काम करेगा सर, सेंट्रिपेटल फोर्स। दूसरा फोर्स कौन सा काम करेगा सर, सेंट्रिपेटल फोर्स, ठीक है। सेंट्रिपेटल फोर्स क्या होता है, एक बॉडी पे ऐसा फोर्स जो काम करता है जो कि बॉडी को ना सर्कुलर मोशन में ला करके रख देता है, तो ऐसे फोर्स को अपन कहते हैं सेंट्रिपेटल फोर्स। और सेंट्रिपेटल फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है sir, M V square by R, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये वाला जो principle of launching a satellite है वो समझ में आ गया। सैटेलाइट जो है ना वो अर्थ के आसपास घूमता रहता है एक डिफाइंड ऑर्बिट में, ठीक है, और उस ऑर्बिट में घूमता रहेगा विद सर्टेन वेलोसिटी, उसे अपन कह देंगे ऑर्बिटल स्पीड, ठीक है। क्या आप लोग को ये वाली बात समझ में आ गई, पूरा फंडा क्लियर है? यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो ये है बेसिकली अपने पास principle of launching a satellite, ठीक है। इतना तेज फेंक दो कि so that the body is always acting as if it wants to drop on the surface of earth, लेकिन वो चक्कर काटना शुरू कर देगी, तो सेंट्रिपेटल फोर्स काम करेगा और gravitation तो काम करेगा ही करेगा, ठीक है। अब जरा इसमें ना अपन इसके जो टर्म्स है ना उस भाषा में इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो क्या लिखा गया, consider a very high tower. Consider हमने पहले ही कर लिया, consider a very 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 high tower. आपको वो टावर दिखाई दे रहा है येलो कलर का, ठीक है, on the surface of the earth. Earth पे रह करके ही तो हम लॉन्च करेंगे, किसी भी सैटेलाइट को हम लॉन्च कर रहे हैं ना। तो consider a very high tower on the surface of the earth, सही बात है, जिसकी हाइट जो है ना it is more than the height of the earth's atmosphere, ठीक है। मतलब अब ये इतनी ज्यादा हाइट पर है कि अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है ना उसके एटमॉस्फेयर बेसिकली क्या होता है, गैसियस एनवेलप होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि अर्थ के एटमॉस्फेयर के बियॉन्ड जा रहा है, ठीक है, अर्थ के एटमॉस्फेयर की जो हाइट है ना उसके बियॉन्ड जा रहा है तुम्हारा ये टावर का हाइट, कोई दिक्कत तो नहीं है। इसी के टॉप से अपन करने वाले लॉन्चिंग प्लान। तो यहाँ से अर्थ के एटमॉस्फेयर से ज्यादा बड़ी हाइट है। Now let a body be projected from top of this tower, ठीक है। एक बॉडी को अपन ने यहां से थ्रो करना शुरू कर दिया from the top of the tower. Tower के टॉप से हमने किसी बॉडी को जो है वो थ्रो करना शुरू कर दिया, ठीक है, विद सम हॉरिजॉन्टल स्पीड, कुछ एक डिसेंट हॉरिजॉन्टल स्पीड के साथ हमने बॉडी को थ्रो करना शुरू कर दिया, ठीक है। The body will describe a parabolic path. ये जो बॉडी है ना, the body will describe a parabolic path under the effect of gravity. अब यार ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, हम लोगों ने ना एक motion in a plane chapter के अंदर हम लोग पढ़ के रखे थे हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन में हम लोगों ने कुल मिलाकर के चार चीजें पढ़ी थी, उसमें था path of projectile, time of flight, horizontal range, instantaneous velocity, ठीक है।
तो पाथ ऑफ प्रोजेक्टाइल के प्रॉपर डेरिवेशन के अंदर मैंने इस बात को बाकायदा प्रूव किया था कि अगर आप किसी बॉडी को ना हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन देते हो, अगर आप किसी बॉडी को इनिशियल वेलोसिटी प्रोवाइड कर देते हो अलोंग द हॉरिजॉन्टल एक्सिस, तो उसका जो पूरा पाथ होता है ना, that path is basically a parabolic path. और उसकी इक्वेशन वाइज उसको प्रूव किया था, y is equals to k x square आ गया था, जहां पर k था, याद आ रहा है कुछ, g upon two u square, ठीक है। तो वो तो पूरा मसला था about what, about motion in a plane, ठीक है। तो वैसे कुछ यहां पर है कि हाँ भाई आपने बॉडी को थ्रो कर दिया तो ये जो बॉडी है ना, this describes a parabolic path. अब ये मैंने क्यों बताया, बिकॉज कई बच्चों के दिमाग में सवाल आ सकता है, अगर आप लोगों ने नहीं पढ़ के रखा है मोशन इन अ प्लेन तो मैं आपको बोलूंगा कि एक बार जा करके प्लेलिस्ट चेक कर लेना। प्लेलिस्ट में मैंने बाकायदा सब कुछ पढ़ा के रख दिया है मोशन इन अ प्लेन, ठीक है, उसका लाइन बाय लाइन, ठीक है, सारे डेरिवेशन सब करवा चुका हूं, हॉरिजॉन्टल के भी एंगुलर के भी, ठीक है। तो अब अगर किसी के दिमाग में ये सवाल आता है कि सर हम कैसे मान लें कि पैराबॉलिक पाथ है, तो ये बात बिल्कुल सही है। अगर आप पढ़ रहे हैं physics तो हर बात को आप मानेंगे सिर्फ तब जब उसका आपको प्रॉपर प्रूफ मिलेगा, ठीक है। यही पढ़ने का असली तरीका होता है, हर किसी बात को अपन नहीं मान सकते जब तक उस बात का प्रॉपर प्रूफ नहीं मिल जाता अपने को, हम आगे नहीं बढ़ते हैं, बिल्कुल सही बात है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि मैं इस बात को पहले से प्रूव कर चुका हूं, ठीक है। हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन के अंदर मैं इस बात को प्रूव कर चुका हूं कि अगर मैं किसी बॉडी को हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी दूंगा तो उसका पाथ जो है वो पैराबॉलिक होता है, ठीक है। तो <clears throat> हमने माना कि हाँ ठीक है, पाथ जो है वो पैराबॉलिक है। एंड उसके बाद क्या हो रहा है, and the body hits the surface of the earth at point A one. तो पहले जब हमने एक डिसेंट वेलोसिटी दी तो ये जो सैटेलाइट था, ये जो बॉडी थी ना, वो जमीन पे टप्पा खा गई, जमीन पे हिट कर गई एट पॉइंट ए वन। अब उसके बाद क्या करेंगे अपन, जरा गौर करते हुए चलना। अगर if the initial horizontal speed of the projection of the body is increased, अगर हम हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन की स्पीड को अगर हम बढ़ा देंगे तो क्या हो जाएगा, then the body will hit the surface of earth at point A two. आपने स्पीड ऑफ प्रोजेक्शन को बढ़ा दिया तो अब ये ए टू वाले पॉइंट पर बॉडी जो है वो हिट कर जाएगी, सही है। चलिए, तो अब ये दूर हिट करी ना, farther from the foot of the tower, ठीक है। तो अब फिगर में देख सकते हैं कि पहले ए वन पे हिट करी थी, अब ए टू पे दूर हिट कर रही है, ठीक है। जस्ट बिकॉज आपने वेलोसिटी बढ़ा दिया। मैं आपको बता दूं कि वेलोसिटी को बढ़ाने से रेंज बढ़ जाता है, ठीक है। वेलोसिटी रेंज इंक्रीजेस, रेंज समझते हो क्या होता है? अगर मैंने बॉडी को यहां से थ्रो करा और बॉडी मान ले ए थ्री पे टप्पा खा रही है, तो फुट ऑफ द टावर से लेकर के ए थ्री तक की जो दूरी है उसको बोलते हैं फिर अपन हॉरिजॉन्टल रेंज, ठीक है। तो range increases with increase in velocity, range increases with increase in the velocity. अगर आप वेलोसिटी को इंक्रीज कर दोगे तो रेंज जो है ना वो इंक्रीज हो जाएगी, तो range increases with increase in the velocity. यहां तक का फंडा पूरा क्लियर है सर, सुप्रीम तरह से क्लियर है, ठीक है। तो क्या लिखा है अपन ने, farther from the foot of the tower, ये बात तो क्लियर है, ठीक है। नाउ उसके बाद क्या लिखा हुआ है, clearly The horizontal range in the second case is more than that in the first case, ठीक है। पहले वाले केस में कम वेलोसिटी आपने दी थी तो कम हॉरिजॉन्टल रेंज हुआ, दूसरे वाले केस में ज़्यादा वेलोसिटी आपने प्रोवाइड कर दी तो ज़्यादा हॉरिजॉन्टल रेंज ट्रैवल कर लिया गया। क्या आप लोगों के दिमाग में यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर हो रहा है? मैं चाहूँगा पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद फिर आपको कहानी में अपन आगे लेके चलते हैं। यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है? चलें फिर, बढ़िया हो गया इसका स्क्रीनशॉट। यस सर, इसका स्क्रीनशॉट हो चुका है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद क्या लिखा है कि if we go on increasing the initial horizontal speed, अगर हम स्पीड को ना धीरे धीरे करके बढ़ाना स्टार्ट करें तो क्या हो जाएगा, if we go on increasing the initial horizontal speed of projection of the body, तो उसमें होता क्या है कि उसकी जो हॉरिजॉन्टल रेंज है ना वो ऑलवेज वो ऑल्सो इंक्रीज होगी, ठीक है। तो जैसे आपने स्पीड को बढ़ा दिया तो हॉरिजॉन्टल रेंज जो है वो इंक्रीज हो जाएगी। एक finally a stage will come when the body will not hit the earth, ठीक है। फाइनली एक ऐसा पॉइंट आ जाएगा जब बॉडी जो है ना वो जमीन पे हिट नहीं कर रही है। फाइनली एक ऐसा पॉइंट आ जाएगा जब बॉडी जो है वो अर्थ के सरफेस पे हिट नहीं कर रही है, but will always be in the state of free fall under the effect of gravity, ठीक है। तो ये बॉडी जमीन पे हिट नहीं कर रही है लेकिन हमेशा एक फ्री फॉल के स्टेट में ही है, ठीक है। और ये अटेम्प्ट कर रही है कि भैया गिर जाए अर्थ के सरफेस पे, लेकिन गिर नहीं पा रही। आया समझ की नहीं आया, ठीक है। तो then the body will describe a stable circular path. तो ऐसे कंडीशन में जो बॉडी है ना, then the body will describe a stable circular path around the earth. Earth के आसपास एक सर्कुलर पाथ में स्टेबली मूव करते रहेगी and becomes a satellite of the earth. तो इस पर अच्छा एक और चीज होती है, सैटेलाइट जो है ना ये वाला मान लो आर्टिफिशियल सैटेलाइट है, ठीक है, ये आपने बना करके इसके आसपास जो है चक्कर काट रहा है। ऐसे बहुत सारे क्या होते हैं नेचुरल भी होते हैं satellites. तो यहाँ पे क्या हो चुका है अपने पास, ये वाला तो था अपने पास आर्टिफिशियल सैटेलाइट जो कि चक्कर काट रहा है अर्थ के। आया समझ के नहीं आ गया? तो अब देख होता क्या है ना कि ऑर्बिटल स्पीड के बारे में यहाँ पे बात करी गई है। भाई मिनिमम टू मिनिमम कितनी स्पीड आपको देनी पड़ेगी सैटेलाइट को, आपको मिनिमम टू मिनिमम कितनी स्पीड देनी पड़ेगी सैटेलाइट को, सो that satellite जो है ना वो अपने ऑर्बिट में फिक्स हो जाए और फिर ऑर्बिट में मूव करते रहे। तो उस स्पीड को कहा जाता है ऑर्बिटल सैटेलाइट की स्पीड, ठीक है। तो सैटेलाइट की ऑर्बिटल स्पीड, तो सैटेलाइट को आपने क्या वेलोसिटी दी सो that वो अपने एक स्टेबल पाथ में मूव करने लगा और सैटेलाइट जो है ऑर्बिट में मूव करने लगा, तो उस गिवन उस प्रोजेक्शन की वेलोसिटी को कहा जाता है ऑर्बिटल स्पीड। ये वाली बात समझ में आ गई। ये है अपने पास में ऑर्बिटल स्पीड का डेरिवेशन, डेफिनेशन, ठीक है। ये है अपने पास में ऑर्बिटल स्पीड का डेफिनेशन। तो दिस इज द डेफिनेशन. भाई बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, दिल में बसा के रखना। जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी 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 तुरंत से पहले, फिर आपको इसका प्रॉपर अपन डेरिवेशन भी तो करवाएंगे, ठीक है। प्रॉपर इसका अपन डेरिवेशन भी करने वाले हैं। यस सर, पूरा फंडा क्लियर हो चुका है, ठीक है। चलिए अब आते हैं अपन यहाँ पे ऑर्बिटल स्पीड के ऊपर। तो orbital speed of a satellite is the minimum speed required to put the satellite into a given orbit around the earth, ठीक है। कम से कम कितनी स्पीड ऑफ प्रोजेक्शन चाहिए सो दैट ऑर्बिटल जो ऑर्बिट जो सैटेलाइट है ना वो उस गिवन ऑर्बिट में मूव करने लगे, ठीक है। तो इसको अपन कर लें एक बार अंडरलाइन।
Orbital speed of a satellite is the minimum speed, ध्यान रखना मिनिमम स्पीड है, required to put the satellite into a given orbit around the earth, this is called as the orbital speed, ठीक है। अब जरा कुछ एक आध डिनोशंस हैं वो जरा ध्यान देना। हम अर्थ की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो अर्थ का मास जो होगा ना उसको अपन करेंगे कैपिटल वाले एम से रिप्रेजेंट, चल जाएगा आपको, ठीक है। उसके बाद जो सैटेलाइट होगा उसका भी तो मास होगा, उसको अपन छोटे वाले एम से कर देंगे रिप्रेजेंट, ठीक है। तो M is the mass of the earth, ये चल जाएगा। वहीं R is the radius of the earth, ये भी चल जाएगा। लेकिन उसके बाद अपन ने सैटेलाइट का मास क्या ले लिया सर, स्मॉल एम ले लिया अपन ने सैटेलाइट का मास, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है सर, पूरा फंडा क्लियर है, ठीक है। उसके बाद वी क्या है तुम्हारे पास, orbital speed of the satellite, satellite की जो ऑर्बिटल स्पीड है ना उसको अपन ने वी बोल दिया है। और एच क्या है तुम्हारे पास में, H is the height of the satellite above the surface of earth, ठीक है। भाई देखो अभी मैं इसको पूरा क्लियर कर दूंगा। वैसे जैसे मान लो कि ये अपने पास में अर्थ मान लिया अपन ने, ठीक है, तो अर्थ के आसपास चक्कर काट रहा है कोई सैटेलाइट किसी ऑर्बिट के अंदर, ठीक है, तो ये ऑर्बिट में जो सैटेलाइट है वो चक्कर काट रहा है, कोई दिक्कत नहीं सर। अब इसका जो खुद का रेडियस है वो तो आर के बराबर है, और सैटेलाइट जो यहाँ पे चक्कर काट रहा है, जैसे मान ले कि this is your concern satellite, तो इस सैटेलाइट की जो दूरी है ना, इस सैटेलाइट की दूरी from the surface of the earth, इसको अपन बोल देंगे एच के बराबर, चलेगा आप लोग को पक्का। तो सरफेस ऑफ अर्थ से सैटेलाइट की दूरी जो ऑर्बिट की दूरी आती है उसको अपन कह देंगे एच, ठीक है। अब कोई आपसे अगर पूछे ना कि what is the radius of the orbit, कोई आपसे अगर पूछे ना कि what is the radius of the orbit, तो रेडियस ऑफ द ऑर्बिट को अपन छोटे वाले आर से कर देंगे रिप्रेजेंट, और छोटा है, छोटा लिखने में छोटा है लेकिन है बहुत बड़ी दूरी, ठीक है। ये radius of earth plus height of the satellite के बराबर है। आपको ये वाला फंडा आया समझ? ये जो रेडियस ऑफ द ऑर्बिट है ना सर, वो radius of earth plus height of the satellite के बराबर है। तो इस पूरी दूरी को अपन कहते हैं, इस पूरी दूरी को अपन कहते हैं छोटा वाला आर, ठीक है, this is the small R. कोई दिक्कत तो नहीं है सर, पूरा फंडा क्लियर, ठीक है। अब जरा ध्यान देते हुए चलते हैं कि कैसे यहाँ पे स्पीड का जो डेरिवेशन है वो कैरी फॉरवर्ड होता है। चलो तो शुरू करें आप पूरी कहानी को। ऑर्बिटल स्पीड की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं सर अपन? ऑर्बिटल स्पीड की बात कर रहे हैं, ऑर्बिटल स्पीड की बात कर रहे हैं, ठीक है। चलो भाई शुरू कर रहे हैं इसका प्रॉपर डेरिवेशन। तो मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था आपको कि यहाँ पे दो फोर्सेस काम कर रहे हैं, यहाँ पे काम कर रहे हैं दो फोर्सेस। कौन कौन से फोर्सेस? एक तो काम करेगा gravitation और दूसरा काम करने वाला है सेंट्रीपिटल फोर्स। तो सेंट्रीपिटल फोर्स जो है ना वो बेसिकली उस बॉडी पे काम कर रहा होता है जो कि सर्कुलर पाथ एग्जीक्यूट कर रही होती है। फिर से बोल देता हूं, सेंट्रीपिटल फोर्स दरअसल उस बॉडी पे काम करता है जो बॉडी सर्कुलर पाथ एग्जीक्यूट कर रही होती है, ठीक है। यस सर, आ गई ये वाली बात समझ। अब जरा गौर करते हुए चलना। जैसे मान ले कि ये अपने पास, अरे इसको अपन पूरा भर के लिखेंगे ना, जैसे मान ले कि ये अपने पास में अर्थ है, चलेगा आपको? यस सर चलेगा, ठीक है। हल्का साइड कर दूं क्या इसको?
और चलेगा फिर तो। यस सर, ये अपने पास में क्या हो गया, अपने पास ये अर्थ हो गया, ठीक है। अब इसके आसपास क्या है सर, इसके आसपास बनेंगे इसके ऑर्बिट्स, ठीक है, इसके आसपास बनेंगे इसके ऑर्बिट्स। तो एक ऑर्बिट अपन ने ये बना दिया, एक ऑर्बिट अपन ने ये बना दिया, ऐसे बनेंगे इसके पास बहुत सारे बनेंगे इसके ऑर्बिट्स तो, ठीक है। पर अपन ना अभी ज़रा फोकस करते हैं किसके ऊपर, इस वाले पे फोकस करते हैं, ठीक है। तो ये ऑर्बिट मैंने बना करके रखा है, तो इसको तो अपन ऐसे यहाँ से काट देंगे, दिस इज इमेजिनरी, ये ऑर्बिट है, दिस इज बेसिकली इमेजिनरी। चलेगा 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 सर, ठीक है। अब जरा गौर करना, इस अर्थ का ना जो खुद का रेडियस है, सुनते हुए चलना अच्छे से, ये पकड़ा अपन ने सेंटर, और सेंटर से यहाँ जो उसकी खुद की दूरी है सर, ठीक है, इसकी खुद की दूरी को अपन कह देते हैं कि चलो ये आर के बराबर है, चल चल जाएगा आपको इतना। Yes sir, this is the radius of the earth, same denotations मैं यूज करने वाला हूँ, ठीक है। अब इस ऑर्बिट में ना एक सैटेलाइट मूव कर रहा है, let's suppose this is the satellite. ये जो मैंने बना के रखा है ना, ये अपने पास में सैटेलाइट है, इसका मास कितना है सर, स्मॉल एम इसका मास है, ठीक है। अब जैसे मान लेते हैं कि अब ये ना सैटेलाइट जो है वो इसमें घूम रहा है, तो इसके पास ऑब्वियसली एक वेलोसिटी होगी, तो इस वेलोसिटी को अपन कह देंगे tangential velocity, this is the V के बराबर, ठीक है, ऑर्बिटल स्पीड। अब देख क्या होता है, यहाँ पे ना सेंटर से लेकर के यहाँ तक की जो दूरी है, सेंटर से लेकर के जो यहाँ तक की दूरी है ना, ये इसको अपन कर देंगे क्या, छोटे वाले आर से रिप्रेजेंट। चलेगा आप लोग को? यस सर, बिल्कुल चलेगा, ठीक है। और एक और बड़ी प्यारी बात मैं तुमको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे ये जो दूरी है ना, अर्थ के सरफेस से इसकी जो दूरी है ना, इसको अपन एच कहेंगे, ठीक है। ये जो हाइट है इसको अपन एच कहेंगे, ठीक है। तो ये जो पूरा है ना वो आर जो है ना वो बेसिकली क्या है भाई, ये देखो आर पूरा सेंटर से लेकर के वहां सैटेलाइट तक की दूरी थी, ठीक है। और एच बेसिकली क्या था, एच था सिर्फ यहां से यहां तक का, एच था सिर्फ सैटेलाइट से सरफेस तक का, ये एच के बराबर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैं इसी चीज़ को यहाँ पे और फर्दर क्लैरिफाई करने के लिए लिख देता हूँ कि r plus h, radius of earth plus height of the satellite from the surface of the earth is basically equal to small वाला r, ठीक है। इस बात को प्लीज ध्यान रखना अच्छे से, ठीक। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, कहानी की शुरुआत ऐसी होती है कि जो सेंट्रीपेटल फोर्स की रिक्वायरमेंट है, बहुत आराम से बता रहा हूँ, सुनते हुए चलना क्या बोल रहा हूँ मैं यहाँ पे। तो सेंट्रीपेटल फोर्स जो है ना वो बेसिकली आया कहाँ से, ये जो घूमने के लिए जो फोर्स रिक्वायर्ड है ना वो फोर्स आया कहाँ से सर, वो फोर्स आया बिकॉज ऑफ gravitation, ठीक है। तो अपन यहाँ पे लिख देंगे कि gravitational force, gravitational force on the satellite, gravitational force on the satellite, gravitational force on the satellite is required, gravitational force on the satellite is required to produce, gravitational force on the satellite is required to produce the essential centripetal force, ठीक है। एसेंशियल का मतलब क्या होता है, नेसेसरी।
तो gravitational force is required to produce the essential centripetal force, it is required to produce the essential centripetal force, ठीक है। यस सर, ये वाली बात तो समझ में आ गई, ठीक है। अब जरा गौर करते हुए चलना कैसे निकालेंगे उस फोर्स को अपन। देखें तो सेंट्रीपेटल फोर्स का बेसिकली फॉर्मूला क्या होगा sir, M V square by R, ठीक है। सेंट्रीपेटल फोर्स का बेसिकली फॉर्मूला क्या होगा, देखो मास ऑफ द सैटेलाइट छोटा वाला एम, उसकी वेलोसिटी है वी स्क्वायर, और यहाँ पे जो टोटल दूरियां है ना सर वो छोटा वाला आर है। हालांकि आप जानते हैं कि ये छोटा वाला आर असलियत में छोटा है नहीं, ये radius of earth plus height of the satellite from the surface of the earth इतने के बराबर है, ठीक है, M V square by R. ये सेंट्रीपेटल फोर्स किसने प्रोवाइड करा भाई साहब, gravitational force between the earth and the satellite, ठीक है, gravitational force between the earth and the satellite, ठीक है। तो अर्थ का मास अपन क्या लेके चल रहे हैं, कैपिटल एम, सैटेलाइट का मास स्मॉल एम अपॉन नीचे अपन क्या करेंगे सर, आर का स्क्वायर, ठीक है। नीचे अपन क्या करने वाले हैं सर, आर का स्क्वायर करने वाले हैं। बोलो यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है सर? यहाँ तक का फंडा पूरा सुप्रीम तरह से क्लियर है, ठीक है। अब एक काम करो, मास ऑफ दी सैटेलाइट निपट गया, एक आर से ये वाला आर जो है ये भी जाकर के निपट गया, ठीक है। तो अपने पास अब जो वी स्क्वायर बचेगा ना वो क्या बचेगा, सुनते हुए चलना अच्छे से। तो जो वी स्क्वायर बचेगा ना सर वो बचेगा अपने पास में क्या, जी एम ओवर आर, ठीक है, जी एम ओवर आर। और आप लोग जानते हैं कि हमें ऑर्बिटल स्पीड निकालनी है, ठीक है, तो हमको वी स्क्वायर नहीं, हमको वी चाहिए। तो वी अपने पास में क्या हो जाएगा sir, under root of G M over, ये आ रहा है सर अभी छोटा वाला आर, ठीक है। क्या आप लोगों को यहाँ तक की बात समझ में आ रही है? कई लोग के लिए तो ये वाला भी फॉर्मूला मेन ही फॉर्मूला होता है, ठीक है, लेकिन आपको बताऊंगा कि इसके बियॉन्ड भी और भी सिंप्लीफाइड वर्जन में इसके फॉर्मूले आते हैं। तो पहले आप एक काम करें, इस शानदार सी चीज़ का आप स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद फिर आपको मैं इसमें और डिटेल में आगे लेकर के चलता हूँ, ठीक है। क्या आप लोग को यहाँ तक की बात समझ में आ रही है सर? एक तरफा तरह से पूरी बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो v is equal to क्या हो चुका है, under root of G M by R तो हो चुका है। अब अपन एक काम करते हैं, थोड़ा सा अलग तुमको बताता हूं मैं। देखो जब आप अर्थ के सरफेस की बात करते हैं, ठीक है, तो अर्थ के सरफेस पर अगर देखा जाए ना, तो अगर आप अर्थ के सरफेस पर निकालते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी तो उसकी वैल्यू क्या आती है, सोच के देखो भाई, सेंटर से यहाँ तक की दूरी कितनी हो गई है सर, ये दूरी तो हो जाएगी सर आर के बराबर, ठीक है। अब उसके बाद मैंने क्या बोला कि अगर आपको सरफेस पर निकालना है ना एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू, अगर आपको सरफेस पर निकालना है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वैल्यू, तो ये अपने पास में क्या हो जाएगा सर, ये अपने पास में हो जाएगा जी, उसके बाद mass of the earth upon नीचे क्या हो जाएगा सर, आर का स्क्वायर। क्या आप लोगों को ये वाली बात समझ में आ गई, जी एम बाई आर का स्क्वायर। फिर आप अगर इससे एच हाइट ऊपर जाते हो ना तो क्या हो जाएगा, कैपिटल जी सेम रहेगा। अगर आप पॉइंट को लेकर के एच हाइट ऊपर चले भी गए तो भी अर्थ के मास पे कोई फर्क पड़ना है क्या, नहीं सर, तो एम भी सेम रहेगा, लेकिन डिस्टेंस जो है ना वो अब आर प्लस एच का होल स्क्वायर आएगा, ठीक है। वो तो बात तब की है जब आप एच हाइट पर लेकर के चले जाओ, और इस चीज को हम लोग बहुत ही शानदार तरह से देख चुके थे कौन से वीडियो के अंदर, एक वीडियो था इसी में gravitation के, के, के अंदर था, variation in the value of acceleration due to gravity with height वाला फॉर्मूला, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चंस करवा चुका हूं उसके ऊपर, आप चाहें तो डेरिवेशन भी उसका देख सकते हैं, ठीक है।
तो हालांकि अभी हम बात कर रहे हैं अर्थ के सरफेस पर, तो इत्मीनान से जी एम बाई आर का स्क्वायर लिखते हुए चलना, ठीक है। बोलो यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है? मैं चाहूंगा यार इस वाले फॉर्मूले को आप प्लीज नोट कर लें, बिकॉज आप जानते हैं क्या करने वाला हूं मैं। यहाँ पे ऊपर दिख रहा है क्या लिखा है सर, यहाँ पे लिखा है जी एम, न्यूमेटर में क्या लिखा हुआ है, जी एम लिखा हुआ है, जहाँ पे this M is the mass of the earth, ठीक है। इस चीज को यार नोट ना करते हुए चलना। एम इज द, बड़ा वाला M is the mass of earth, बड़ा वाला M is the mass of the earth, बड़ा वाला M is the mass of the earth, और जो छोटा वाला एम है ना, दिस छोटा वाला M is the mass of the satellite, this छोटा वाला M is the mass of satellite, छोटा वाला M is the mass of satellite, ठीक है। मेरे ख्याल से यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर है। तो बड़ा वाला एम हो गया और ये हो चुका है अपने पास में क्या, छोटा वाला एम। <clears throat> कोई दिक्कत तो नहीं यहाँ तक, ठीक है सर, पूरा फंडा क्लियर है। अब देख क्या होता है यहाँ पे, हाँ तो जी एम जो है ना इसको मैं रिप्लेस कर दूंगा जी इंटू आर के स्क्वायर से, ठीक है। चलें सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर हो गया। तो अब इसी इक्वेशन में अपन लिखते हैं वही वाला फॉर्मूला, ठीक है। इसको मैं एक काम करूं, इसको इक्वेशन नंबर वन नाम दे दूं क्या? यस सर चलेगा। इसको अपन नाम देते हैं इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। नाउ सुनते हुए चलना, now as we already know, लिख तो दिया है मैंने एज वी ऑलरेडी नो, लेकिन कई लोगों को तो अभी मालूम चला है कि अच्छा सर ये फॉर्मूला भी होता है। Now as we already know that, क्या है फॉर्मूला? अरे g is equal to G M by R का स्क्वायर यार। Now as we already know that, यहाँ पे क्या होता है sir, acceleration due to gravity is g mass of earth upon नीचे हो जाएगा आर का स्क्वायर। तो देयरफॉर जो जी एम है, जो जी एम है वो आ जाएगा अपने पास में क्या, छोटा वाला जी इंटू आर का स्क्वायर। बोलो यहाँ तक का फंडा पूरा क्लियर सर? यहाँ तक का पूरा फंडा क्लियर, ठीक है। नाउ अब एक काम करेंगे, पुट कर देंगे value, now put the value of G M, now put the value of G M into equation number one. Now put the value of GM into equation number one. We have, अब हमें क्या मिलने वाला है, जरा इस बात पे अच्छे से आप गौर फरमाएंगे। तो देखिए फर्स्ट इक्वेशन जो थी हमारे पास में, ठीक है, ध्यान देते हुए चलना, फर्स्ट इक्वेशन जो थी हमारे पास में वो आ गई थी under root of G M over R, ठीक है। अब देख क्या करेंगे अपन यहाँ पे, under root of G M जो है ना सर वो जी इंटू आर का स्क्वायर है और नीचे है छोटा वाला आर, ठीक है। एक काम करना, आर स्क्वायर को रूट के बाहर निकाल तो आर बच जाएगा, ये बच जाएगा अपने पास में जी ओवर आर, ठीक है। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फॉर्मूला क्लियर हो गया? यस सर क्लियर हो गया। तो देयरफॉर ऑर्बिटल स्पीड का जो डेरिवेशन है वो यहीं पे होता है समाप्त। लेकिन इसमें मैं अभी एक और चीज करवाने वाला हूं आपको कि अगर अर्थ के आसपास घूमेगा तो क्या हो जाएगा, ठीक है। ये तो मतलब ऐसा है कि काफी अच्छी हाइट पे, तो ये अपने पास फॉर्मूला हो जाएगा इसका v is equal to orbital speed निकल रहा है तो v is equal to r under root of g over r, समझ रहे हो?
दोनों आर में क्या फर्क है वो समझ में आ रहा है क्या? ये जो बड़ा वाला आर है ना, ये रेडियस ऑफ अर्थ है, और इस बात को मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे लिख करके रख चुका हूं पहले से कि बड़ा वाला आर क्या है, रेडियस ऑफ अर्थ है, और ये चीजें मैं आपको यहाँ पर भी एक बार डायग्राम बना करके दिखा चुका हूं, तो इसमें गलती मत करना। रेडियस ऑफ अर्थ बड़ा वाला आर, अर्थ के सरफेस से सैटेलाइट की दूरी इज छोटा, इज छोटा वाला एच, ठीक है, और आर प्लस एच पूरा कर दोगे तो छोटा वाला आर, ठीक है। यस सर, ये वाला फंडा पूरा क्लियर है, ठीक है। तो ये अपने पास एक और फॉर्मूला डेवलप हो जाएगा, ये अपने पास में एक और फॉर्मूला डेवलप हो जाएगा for the orbital speed. This is the formula for orbital speed, this is the formula for orbital speed at considerable height, ठीक है, मतलब छोटी मोटी हाइट नहीं है भैया, कंसिडरेबल हाइट है, ठीक है। This is the formula for orbital speed at considerable height. जब हाइट थोड़ी सी कंसिडरेबल हो तो ये वाला फॉर्मूला होता है। बोलो कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है सर, पूरा फंडा यहाँ तक बाकायदा क्लियर है, ठीक है। अब इसमें एक सवाल आता है कि मान लीजिए अगर ऐसा होता है कि, अ, जो और जो रेडियस जो अपने पास सैटेलाइट है ना वो अर्थ के आसपास ही मंडरा रहा है, ठीक है, मतलब हाइट जो है ना वो ना के बराबर है, अगर ऐसा मान लिया जाए तो क्या बोला मैंने, मान लो कि जो अपने पास सैटेलाइट है ना वो अर्थ के सरफेस के आसपास ही मंडरा रहा है, इसका मतलब जो हाइट है ना वो नॉन एग्जिस्टेंस ही है, ठीक है। एच जो है ना वो आर के सामने तो फीका पड़ गया है, तो एच को अपन कर देंगे यहां से नलीफाई, ठीक है। आया समझ के नहीं आ गया? तो पहले तो भाई एक काम करो, इस वाले फॉर्मूले को अपन जरा खोल लें। नाउ सिंस अपन जानते हैं कि छोटा वाला आर जो होता है ना वो आर प्लस एच होता है, यहां भी मैंने आपको बताया था कि छोटा वाला आर क्या होता है सर, छोटा वाला आर होता है सर आर प्लस एच के बराबर, ठीक है। तो अगर अपन यहाँ पे कहते हैं कि सिंस छोटा वाला आर जो है वो आर प्लस एच के बराबर है, तो देयरफॉर जो ऑर्बिटल स्पीड है ना वो अपने पास में कितनी हो जाएगी sir, R under root of G over ये छोटा वाला आर था तो छोटा वाला आर हो चुका है आर प्लस एच के बराबर, ठीक है। ये वाला फंडा क्लियर है क्या? यस सर, ये वाला फंडा क्लियर है। तो ये भी एक तरह से ऑर्बिटल स्पीड का ही फॉर्मूला हो जाएगा, कुछ नहीं है, बस आर को अपन ने रिप्लेस करा है। लेकिन अब मैटर जाने वाला है किस तरफ, अब मैटर जाने वाला है इस तरफ कि अगर सर ऐसा होता है, अब मैटर जाने वाला है इस तरफ कि अगर ऐसा होता है कि सर जो अपने पास सैटेलाइट है ना वो अर्थ के आसपास चक्कर काट रहा है तो क्या होगा, जो अपना सैटेलाइट है अगर वो अर्थ के आसपास चक्कर काट रहा है तो क्या होगा, अब जरा उसकी बात करेंगे। तो पहले आप लोग को स्क्रीनशॉट लेना होगा इसका, तो मैं ये चाहूंगा कि पहले ना आप शुरुआत करें स्क्रीनशॉट लेने का यहाँ से, ठीक है। प्रॉपर जो डेफिनेशन है ना वो अपने पास यहाँ से आई थी, तो मैं चाहूंगा कि आप प्रॉपर स्क्रीनशॉट यहाँ से लेना स्टार्ट करें। आई बात समझ में? Three two one ready go, super done and super clear हो चुका है सर। और उसके बाद फिर आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, ठीक है। शुरुआत जो है डेरिवेशन की वो यहां से हो गई थी ऑर्बिटल स्पीड की। तो लिखा हुआ है कि gravitational force is on the satellite is required to produce the essential centripetal force, ठीक है। और ये वाला फॉर्मूला होता है m v square by r का फॉर्मूला होता है फॉर द सेंट्रीपिटल फोर्स। और सेंट्रीपिटल फोर्स किसके ऊपर लगेगा, या जो चीज मूव करेगी, जो चीज सर्कुलर मोशन एग्जीक्यूट करेगी उसके ऊपर लगेगा सेंट्रीपिटल फोर्स। तो जो सेंट्रीपिटल, जो सर्कुलर मोशन एग्जीक्यूट कर रहा है ना, वो है सैटेलाइट, जिसका मास है छोटा वाला एम और उसकी वेलोसिटी है वी के बराबर। और जिस ऑर्बिटल में, जिस ऑर्बिट में मूव कर रहा है उस ऑर्बिट का रेडियस छोटा वाला आ रहा है, इसलिए एम वी स्क्वायर बाई छोटा वाला आर, ठीक है। यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया। यस सर, यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया। और उसके बाद फिर इसका आप स्क्रीनशॉट लेंगे, ठीक है। फिर अपन कहानी में आगे बढ़ते हैं। चलें ठीक है, बढ़िया, यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया सर, यहां तक का फंडा पूरा क्लियर हो गया। तो v equals to r under root of क्या हो चुका है sir, g upon r plus h हो चुका है। और इसको अपन जी अपॉन आर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। अब अपन लेकर के आते हैं ऑर्बिटल स्पीड, अब अपन लेकर के आते हैं orbital speed for a satellite. अब अपन लेकर के आते हैं orbital speed for a satellite, orbital speed for a satellite close to the surface of earth, close to the surface of earth, orbital speed of a satellite, orbital speed of a satellite close to the surface of earth, ठीक है। तो भाई साहब यहाँ पे क्या होता है, जरा गौर करते हुए चलेगा। अब ना देखिए आर बेसिकली क्या था, आर प्लस एच, ठीक है। तो सिंस यहाँ पे एच की वैल्यू आर से बहुत छोटी हो जाएगी, ठीक है। अगर सैटेलाइट जो है वो अर्थ के सरफेस के आसपास मंडरा रहा है तो एच की वैल्यू बड़े वाले आर से बहुत छोटी हो जाएगी, तो एच को अपन कर देंगे नलीफाई, ठीक है। तो देयरफॉर are जो है ना वो अप्रोक्सीमेटली बड़े वाले आर के बराबर ही हो जाएगा, ठीक है। तो देयरफॉर अब समझना ऑर्बिटल स्पीड जो है ना इसको अपन करेंगे सर we not से रिप्रेजेंट, ठीक है। ये जो अपने पास ऑर्बिटल स्पीड होगा ना सर, इसको अपन करेंगे किससे रिप्रेजेंट, we not से करेंगे इसको रिप्रेजेंट, कोई दिक्कत नहीं है सर। तो यहाँ पे अपने पास में क्या हो जाएगा, we not जो है ना वो अपने पास क्या, क्या हो जाएगा अपने पास, ये अपने पास क्या आया था, यहाँ पे फॉर्मूला आया था R times under root of g by r, ठीक है। तो अपने पास आया था sir R times under root of g over r आ गया था, और छोटा वाला आर जो है वो बड़े वाले आर के बराबर ही हो चुका है। तो ये अपने पास कितना हो जाएगा, R under root of g by r आ गया। इस आर को अंदर भेज दो, ठीक है। तो जैसे अपन इस वाले आर को अंदर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, orbital speed is equals to ये अपने पास में क्या आ जाएगा, अंडर रूट ऑफ जी, उसके बाद ये वाला आर अंदर जाएगा तो आर स्क्वायर, और नीचे कितना आ जाएगा, आर आ जाएगा। तो we not जो है वो अपने पास में कितना हो जाएगा, under root of g into r.
अब जरा गौर करते हुए चलना, ये जी का मतलब क्या होता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है। इस जी का मतलब क्या होता है sir, acceleration due to gravity, जिसकी वैल्यू क्या होती है 9.8, और इस आर का मतलब क्या होता है 6400 किलोमीटर, ठीक है, 6400 किलोमीटर मतलब क्या है सर, 10 की पावर 3। और जैसे आप इस पूरी चीज़ को सॉल्व आउट करेंगे तो आपका जो अप्रोक्सीमेटली आंसर आ जाएगा ना सर, वो कितना आ जाएगा अपने पास, ये आ जाएगा सर 7.92 किलोमीटर पर सेकेंड। तो ये स्पीड होती है सैटेलाइट की, जो कि अर्थ के सरफेस के बहुत ही पास पास मंडरा रहा होता है। तो आप जरा इसका स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी, उसके बाद फिर अपन कहानी में आपको आगे लेकर के चलते हैं। क्या आप लोग के दिमाग में यहां तक का फंडा पूरा सुप्रीम तरह से क्लियर हो चुका है? यस सर, क्लियर हो चुका है, ठीक है। चलें, this is all done for you. इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले ही चुके थे, इसको निपटा दिया जाए। और ये इसके डेरिवेशन का पूरा पार्ट था जो कि मैं आप लोग को खुद ही करके दिखा चुका हूं, तो आप लोग को अगर इसका भी स्क्रीनशॉट लेना है तो बिल्कुल ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यस सर, अब आते हैं अपन टाइम पीरियड के ऊपर। तो it is the time taken by the satellite to complete one revolution around the earth, और इसको अपन डिनोट करते हैं कैपिटल टी से, ठीक है। क्या कहा अपन ने कि it is the time taken by the satellite to complete one revolution, एक रेवोल्यूशन पूरा कंप्लीट करना है अर्थ के आजू बाजू, और इस समय को अपन रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल टी से, ठीक है। अब जरा गौर करते हुए चलना, देखो अगर अपन ऑर्बिटल स्पीड निकालते हैं ना, तो स्पीड बेसिकली क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। तो what is the distance sir, two pi r. What is the distance sir, two pi r. ये टू पाई आर का डिस्टेंस मैं क्यों बोल रहा हूं, बिकॉज आप समझें कि ये जो अपने पास ऑर्बिट था ना, ये जो अपने पास ऑर्बिट था, जिस <coughs> ऑर्बिट में मूव कर रहा है सैटेलाइट, उसकी दूरी जो है ना सर वो छोटा वाला आर थी, ठीक है। तो टू पाई आर अपॉन नीचे क्या आ जाएगा सर, टाइम पीरियड, ठीक है। तो स्पीड बेसिकली क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो अपने पास टाइम निकालना था, तो टाइम अपने पास कितना हो जाएगा sir, two pi r upon नीचे आ जाएगी वेलोसिटी, ठीक है। तो t is equals to two pi r, और जो वेलोसिटी है ना वो ये आई है r times under root of, ये आ गया सर जी ओवर आर आ गया, ठीक है। क्या आप लोगों के दिमाग में ये वाला फंडा पूरा क्लियर है सर? सुप्रीम तरह से क्लियर है, ठीक है। तो देयरफॉर आप समझ सकते हैं कि जो टाइम पीरियड आ रहा है अपने पास में वो आ जाएगा टू पाई अपॉन, अपन ने रखा है इस बड़े वाले आर को ऐसे बाहर की तरफ, ठीक है। अब ये अंडर रूट के अंदर क्या आ जाएगा, सुनते हुए चलना अच्छे से, ये आ जाएगा <clears throat> आर और यहां से इसको उचका दो तो आर स्क्वायर हो जाएगा। तो आर इंटू आर का स्क्वायर करेंगे तो सर ये अपने पास कितना हो जाएगा, आर का क्यूब हो जाएगा। भाई तुम्हें यहां तक का फंडा समझ में आ रहा है क्या? एक बार मुझे बस यहां तक का कंफर्मेशन दे दो कि तुम्हें यहां तक की बात अच्छे से समझ में आ रही है, ठीक है। यहाँ पे अच्छा ये अपने पास आर था और ये अपने पास नीचे बचेगा जी, ठीक है। चलो पक्का पूरा क्लियर है। अब जरा ध्यान रखना कि जो आर था ना, जो छोटा वाला आर था ना, <coughs> सॉरी, वो था आर प्लस एच के बराबर, ठीक है। तो जब अपन उसको ध्यान में रखेंगे तो ये t is equals to two pi by r under root of r का क्यूब हो रहा है, तो आर का क्यूब का मतलब क्या होता है, आर प्लस एच का क्यूब, ठीक है। और नीचे क्या आ जाएगा सर जी, तो this becomes the time period, ठीक है। मेरे ख्याल से आपके दिमाग में यहां तक का फंडा जो है वो सुप्रीम तरह से क्लियर हो गया है। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी करिएगा प्लीज। कर लिया इसको नोट डाउन? यस सर, इसको अपन ने कर लिया है पूरा का पूरा शानदार तरह से नोट डाउन, ठीक है। तो इसी के साथ खत्म होता हुआ आपका अर्थ सैटेलाइट का पूरा शानदार सा वीडियो। उम्मीद करता हूं कि आपको हर एक बात शानदार तरह से समझ में आ गई होगी। अगर आपको लगा कि इस वीडियो ने आपकी हेल्प करी है तो बनता ही है कि आप इस वीडियो को लाइक करें और उसके बाद इस वीडियो को फैला दो अपने सारे मित्रमंडल में, सबको बता देना कि Magnet Brains के चैनल पर प्लेलिस्ट में physics में क्या क्या शानदार चीज़ें ऐड हो चुकी हैं और क्या ज़बरदस्त चीज़ें आप तक और भी जल्द से जल्द पहुंचने वाली हैं। अगर आपका कोई भी फीडबैक है या सजेशन है, तारीफ है या बुराइयां हैं या जो कुछ भी है, तो बड़े प्यार भरे शब्दों में अपनी सारी बातें आप मुझ तक पहुंचा सकते हैं यूजिंग द कमेंट सेक्शन। मैं और मेरी पूरी टीम सुपर एक्टिव रहती है, हम लोग बाकायदा कमेंट्स को चेक करते हैं और फिर एनालाइज करते हैं कि भाई क्या फीडबैक आ रहे हैं, और उसी फीडबैक पे काम करते करते ऐसा होता है कि वीडियो इस टॉप नॉच क्वालिटी तक बनता है और फिर आप तक पहुंचता है, ठीक है। इसी के साथ खत्म करते हैं इस पूरे वीडियो को। और जैसे कि आप सब जानते हैं कि मैग्नेट ब्रेन जो प्रोवाइड करता है वो है English medium as well as Hindi medium वाली classes <clears throat> with entire full complete syllabus coverage, CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board और वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। इसके अलावा अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप Magnet Brains के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के विजिट कर सकते हैं। Thank you so much.